आदाब बिकारन हो पस ये सब खेरात नहीं चाहिए मुझे तुम तो गई हो ना चो उस दिन जी उस दिन बिकारन के रूप में आई थी और आज ऐसे लेकिन फर्ट सिर्फ इतना है कि आज आज आपने मुझे यहां तलब किया है उस बहरूप के जलूरत क्या थी बस बहुत अर्मान था आपको रहवेली देखने का खुदाने दोनों खाइशे पूरी कर दी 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 जैसे बाकी सब के लिए यह राज ही अभी तक आप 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 आमना रशीदा के थान पत्ता नी बीबी सार्ण जी और पिछे वली हॉल्दी सफाई कर दी उसन ते माई बीबी चोटी सार्ण जी ओना देना लिए उसन जी कल पिछे वली हॉल्दी सफाई दा बोल रही से उदरते के सिदान जान भी ने तुमने पूछा नहीं मैंने तुम्हे यहां आने की बात को राज रखने का क्यूं कहा था मुझे मुझे तनी खुशी थी यहां आने की के कोई दूसरी बात जहन में नहीं आई तुम जिसे अपना मौसन समझती हो, इपने खंदीगी का मलक समझती हो उसकी जिन्दीकी पर जिस हस्ती का सब से ज़धा हाक है उसी हस्ती की झाद़ तुम सिखंदर भाई को अजाद कर लो कि भूल जाओ, तुम्हारी जिन्दगी में कभी कोई सिखंदराया था चेहरे से तो आप इतनी बड़ी सौदागर नहीं लगती लेकिन सौदा करना खूब आता आपको लेकिन शायद आप ये नहीं जानते बड़ी कम कीमत लगाई ये आपने मेरी ज़स्बात की आज तुम्हारे पास पूरा इख्तियार और हक है जो मांगना चाहती हो मांग सकती हो चलिए ये आप पर उधार रहा है हाँ अगर दे सकती है तो फिर कुछ लम्हों के लिए मुझे वो एसास देने जो एक शरीवजादी की रगों में पलता है जहां सुहागन बनना उसका नसीब ढहरता है लोग सत्केवारी जाते हैं बोलिये दान कर सकती है चलती है और हाँ बेफिकर रहे हैं अब मैं सिकंदर साही से कभी नहीं मिलूगी अगर मेरे वजूद से उनको तक्रीफ और अजियत मिलती है तो मैं ये अजियत खत्ब कर दूगी अगर हो से के तो मेरा एक पेखाम पहुंचा दीजेगा जिन्दगी में मेरी आखनी खाइश उनके कदमों को बोसा देना है कैसरे से आखना है कैसरे सप्रस atención अगर हो हाइश पराक छाइश कैसरे से मेरे पります झाम इस हुआ है प्रेक प्रॉकान प्रसों किता में इस जिiğता प्रसों कि अंप अधिर